Assalamu alaikum. I hope you all are doing great. This is me Abis Zaidi. In this video we will see how to create seller permit in Florida state. So basically हमने अपनी प्रीवियस वीडियोस में ये कवर किया था कि हम LLC को कैसे रजिस्टर करते हैं, EIN कैसे अप्लाई करते हैं, Registered Agent का address किस तरह बाय करते हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी सो आप उन्हें पहले जाके देख सकते हैं। आज की वीडियो का मकसद ये होने वाला है कि हम Florida के अंदर seller permit कैसे अप्लाई करते हैं। एक चीज़ यहाँ पर ये समझने वाली है कि seller permit और resaller certificate में डिफरेंस होता है। Seller permit आप स्टेट से लेते हैं एंड, uh, resaller certificate आप जो है ख़ुद क्रिएट करते हैं अपने डिस्ट्रीब्यूटर, होलसेलर वगैरह को प्रोवाइड करने के लिए, ये शो करवाने के लिए कि आप अपना टैक्स जो है एग्जाम करवा सकें। सो, आज की वीडियो का मकसद परमिट क्रिएट करना है। सो, हम स्क्रीन की तरफ चलते हैं और चलकर देखते हैं।
आने के बाद लिखना है आपने Florida Department of Revenue. ये लिखने के बाद आपने, अ, फर्स्ट website आपके पास आ जाएगी। ये वाली फर्स्ट website के ऊपर आपने चले जाना है। जैसे आप इसके ऊपर चले जाएंगे, ये Florida की जो ऑफिशियल website है जो कि टैक्स के सारे मामलात को हैंडल कर रही होती है। यहाँ से सारे टैक्स के मामलात हो रहे होते हैं। अभी हम seller permit create करने जा रहे हैं तो हम उसकी बात कर रहे होंगे। यहाँ पर जनरल टैक्स आपको नज़र आ रहा होगा, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके पास, अ, मल्टीपल ऑप्शंस आ जाते हैं। अ, आपने रजिस्टरिंग अब बिजनेस वाले ऑप्शन पे देखना है, अकाउंट रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप सेकंड पैराग्राफ में देखेंगे the departments online Florida, uh, business tax applications. So इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे, यहाँ पर आपसे यूज़र नेम और आपका पासवर्ड मांगता है, क्रिएट यूज़र प्रोफाइल। अगर आप फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो ऑब्वियसली आपके पास इधर प्रोफाइल क्रिएट नहीं हुई होगी, और आप जो है अगर आपने क्रिएट की हो तो यूज़र नेम और पासवर्ड के साथ लॉगिन कर लें। हमारे पास अगर नहीं हुई तो हमने क्रिएट प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर अपना यूज़र नेम दे देना है, ईमेल पासवर्ड डालें इधर अपना और, अ, इसको कंफर्म कर लें। ठीक है, कंफर्म करने के बाद आपने क्रिएट न्यू यूज़र प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है। सो आपको वो लॉगिन वाले पेज के ऊपर ले जाएगा और आपने अपना जो यूज़र नेम और पासवर्ड क्रिएट करा है वो रख के यहाँ पे लॉगिन कर लें। लॉगिन करने के बाद आपके पास ये सब पहले स्टेप आ जाता है इसका कि स्टार्ट न्यू एप्लीकेशन के ऊपर आपने क्लिक करना है।
स्टार्ट न्यू एप्लीकेशन पे आपने ये सारे इसके टैक्स अपने seller permit के लिए इन सबको फिल आउट करना है, ठीक है। वन बाय वन करके हम इन्हें फिल आउट कर रहे होंगे इस वीडियो में। सो, सबसे पहले पूछा रीजन ऑफ अप्लाइंग। सो आप न्यू रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है। Date of first Florida taxable activities, कब से आप अपनी जो टैक्सेबल एक्टिविटीज़ हैं कब से शुरू करने वाले हैं, यहाँ पर आप एक एस्टिमेट डेट दे सकते हैं आगे की, या आपने शुरू कर दिए तो वो डेट दे सकते हैं। हम आफ्टर अ वीक की एक डेट दे देते हैं थर्टी, सो हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे और सेवन कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपसे बिजनेस डिटेल पूछ लेता है, लीगल नेम ऑफ बिजनेस, यहाँ पर आपका LLC का नाम आने वाला है, जो आपकी LLC का नेम है। बिजनेस स्टेट नेम ऑप्शनल है और प्रोबेबली ये जो है आपका जो बिजनेस LLC का नेम होता है वही सेम होता है। यहाँ पे आपने टेलीफोन नंबर दे देना है, आपका जो मोबाइल नंबर आपने बाय किया हुआ है वो यहाँ पर आप दे देंगे। यहाँ पर हमने वो दे दिया। फैक्स नंबर ऑप्शनल इसे रहने देंगे। Is this business location only open during a portion of a calendar year, इसका मतलब ये हो गया कि आप किसी स्पेसिफिक पर्टिकुलर क्वार्टर में अपना बिजनेस करना चाहते हैं या ट्वेल्व मंथ फॉर एवर करना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पर uh, अगर ऐसा है तो आपने ये सेलेक्ट करना है। नो, हमारे केस में हम बारह महीने बिजनेस करना चाहते हैं, सो हमने नो पे क्लिक करके सेवन कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेवन कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपसे एक्टिविटीज़, मार्केट प्लेस एक्टिविटीज़ पूछ लेता है, आपने रीड आउट कर लेना है। और अगर आप Amazon FBA wholesale के लिए क्रिएट करने जा रहे हैं तो आप ये जो सेम ऑप्शन हैं क्लिक कर सकते हैं जो मैं कर रहा हूँ, और क्योंकि ये एक Amazon FBA wholesale business के लिए seller permit क्रिएट हो रहा है और अप्रूव है, so you can select these option also, but आप जो है इन्हें रीड आउट कर लें पहले ताकि आपको नॉलेज हो सके। सो, यहाँ पे मार्केट प्लेस एक्टिविटीज़ पूछ रहा है, my business located outside of the Florida and directly receive orders totaling one lakh or more in the previous calendar. So इस केस में हमारा नो है एंड सेकंड में भी हमारा नो है और सेवन कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। सेवन कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद ये आपसे बिजनेस एड्रेस पूछ रहा था, ये वो एड्रेस आ जाएगा जो Registered Agent का आपने बाय किया। अगर आपके पास कोई यूनिक एड्रेस है तो यहाँ पे वो भी आ सकता है। हमने यहाँ पर अपना एड्रेस ऐड कर दिया। एड्रेस ऐड करने के बाद ये आपसे इसको डिटेक्ट करने के बाद काउंटी पूछता है। हर स्टेट की अपनी एक काउंटी होती है। सो, यहाँ पे देख लें Florida काउंटी, आपकी Florida state है, इसकी एक काउंटी होती है, हर स्टेट की काउंटी होती है। आप नेट के ऊपर जाके जो भी आपका स्टेट है सर्च कर सकते हैं, आपको ईजिली मिल जाएगी। हमारे पास Florida के अंदर काउंटी है पाइनलेस, हमने इसको सेलेक्ट कर लिया। और यहाँ पर आपसे बिजनेस मेलिंग एड्रेस पूछ लेता है। अगर आपका मेलिंग एड्रेस डिफरेंट है तो आपने वो ऐड कर देना, अगर सेम है तो कॉपी एड्रेस फ्रॉम अबव, ऊपर से आपने सेम जो आपका एड्रेस है वो यहाँ पर ऐड कर दिया क्लिक करने से। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद अगेन आपसे बोलते हैं सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करें, एड्रेस को कंफर्म करके हमने सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। आपको नेक्स्ट स्टेप नेक्स्ट स्टेप पे ले जाता है जहाँ पे N A I C S code होता है। यहाँ पर ये कोड सारा North America industry classification system, ये सारे ये इदारे जो है ये कोड आपको आपके बिज़नेस को आइडेंटिफाई कर रहा होता है, आपका बिज़नेस किस कैटेगरी के अंदर है, सारे टैक्स के मामलात को, टैक्स जो आपके ऊपर लगने वाला है, इन सारे मामलात को से ये आपको बताता है। ये कोड उनके डिपार्टमेंट को पता चलता है ये जो बिज़नेस है इससे रिलेटेड है, इन चीज़ों से रिलेटेड है, ये वो कोड यहाँ पर हमने ऐड करना होता है। अगर आपको पता है कोड तो आप ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप सर्च भी कर सकते हैं। ये प्रेफर मेथड है। हमने सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करा, सेलेक्ट करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। सो यहाँ पर आप ऐड भी कर सकते हैं और अगर आप सर्च करना चाहें तो सर्च भी कर सकते हैं। हम सर्च कर लेते हैं, search for N A I C S code, select business sector, आपका क्या बिजनेस सेक्टर है, आप किस में बिजनेस, किस कैटेगरी में, किस से रेलेवेंट आपके बिजनेस, तो इस तरह की चीज़ें यहाँ पे आपसे पूछी जाएंगी। सो रिटेल ट्रेड हम सेलेक्ट कर लेते हैं। रिटेल ट्रेड सेलेक्ट करने के बाद ये हमारे पास ऑप्शन आ जाता है जनरल मर्चेंडाइज रिटेलर्स। आपने अपने सिनेरियो में देख लेना आपका बिजनेस किससे रिलेटेड, आपने वो सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद हम सेलेक्ट कर लेते हैं all other general merchandise retailers. उसके बाद हम मिसलिनियस जनरल मर्चेंडाइज स्टोर्स और ऐड कर देते हैं। ऐड करने के बाद हमारे पास ये रिकॉर्ड ऐड हो जाता है, ठीक है। ये आपके पास N I C S code आ गया, डिस्क्रिप्शन आ गई, एस आई सी कोड आ गया, एस आई सी डिस्क्रिप्शन आ गई। यहाँ से डिलीट कर सकते हैं और आपने अगर चाहें जो आपको कोड पता है सो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। सेव एंड कंटिन्यू पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपने बिजनेस टाइप पूछ लेता है आपकी, select your firm of business ownership. अगर आपकी कॉरपोरेशन है, पार्टनरशिप है, जो भी आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। हमारे केस में LLC, हमने LLC सेलेक्ट किया और सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया। इसको हम क्विकली कर रहे होंगे सारे ऑप्शंस को, आपने रीड आउट कर लेना एक बार। मेंबरशिप टाइप कौन सी है आपकी, सिंगल मेंबर है, मल्टी मेंबर है। सो सिंगल मेंबर हमारे केस में सिंगल मेंबर टाइप, ये एस कॉप और सी कॉरपोरेशन जो है ये आपके टैक्स के मामलात होते हैं। सो आपने सेलेक्ट कर लेना है कि कौन सी कॉरपोरेशन है आपकी। हमारे केस में एस कॉरपोरेशन है तो हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। F E I N identifier type जो है आपकी ई I N number आपने यहाँ पे दे देना है, ठीक है। जो आपका ई I N number होगा वो आपने यहाँ पर ऐड कर देना है।
हम अपने केस में यहाँ पे ऐड कर देते हैं और नीचे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे तो आपको बिजनेस ऑफिसर की डिटेल्स के ऊपर ये ले जाता है। यहाँ पर आपके पास जो टैब आ जाती है पर्सन और बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, हमारे पास पर्सन है, हमने ऐड कर लिया। आप देख लें आपके सिनेरियो में जो हो। हम नाम दे देंगे यहाँ पर, नाम देने के बाद टाइटल देते हैं, मेंबर देते हैं, सीईओ देते हैं, आप कोई इश्यू नहीं है इसमें। और यहाँ पर आपसे एसएसएन नंबर पूछ लेता है और वीज़ा नंबर आपके पास पूछ लेता है। हमारे पास होगा नहीं क्योंकि हम फॉरेनर्स हैं, हम यूएसए में रहते नहीं, तो हमारे पास एसएसएन नंबर होगा नहीं, तो हम यहाँ पर अपनी EIN के चार डिजिट लास्ट के दे देंगे। हमने चार डिजिट ऐड कर दिए। फ़ोन नंबर यहाँ पर हम दे देंगे अपना, फ़ोन नंबर दे दिया। यहाँ पर हमने बिजनेस एड्रेस और रिकॉर्ड्स आप सेम भी दे सकते हैं अगर चेंज करना चाहें, और चेंज भी हो सकता है, इसमें कोई एज एज इशू नहीं। ऐड ऑफिसर पर आपने क्लिक करना और अपने ऑफिसर को ऐड कर देना है रिकॉर्ड्स में। उसके बाद आपने बिजनेस ऑफिसर्स के अंदर आपने ऐड कर दिया, सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। बिजनेस डेट, ये आपकी जिस दिन आपकी फाइलिंग हुई थी, जो LLC क्रिएट हुई थी, वो डेट यहाँ पर आ रही होगी। आपने देख लेनी है आपके सिनेरियो में क्या है। हम यहाँ पर ऐड कर लेते हैं, हमारे पास है कि तो हमने ऐड कर लिया। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछ रहा होगा। सो यहाँ पर उन्हें आपने पढ़ने के बाद आंसर देना है। Have your have your business ever been known by another name? So no. Was the business issue Florida certificate, tax account number no. So save and continue पे क्लिक करेंगे। उसके बाद ये आपसे पूछ लेता है कि एक्टिविटीज़ आपकी, हमारे केस में फोर वाली बैटरी होगी, सेल प्रोडक्ट्स और goods by mailing using catalogue on the internet. हम ई कॉमर्स का बिजनेस करने जा रहे हैं तो इससे रिलेटेड ये ऑप्शन है, हमने क्लिक करके सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद जो है आपसे एक्टिविटीज़ पूछ लेता है, ठीक है, प्रॉपर्टी रेंटल, लीज, लाइसेंस, अगर इससे रिलेटेड आपका बिजनेस है तो आपने यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है, हमारा नहीं है तो हम none of the above activities पे क्लिक करके सेव एंड कंटिन्यू करेंगे। या आपसे प्रॉपर्टी कॉन्ट्रैक्टर, ये भी हमारा बिजनेस नहीं है तो आपने ये रीड कर लेना, अगर आपका इससे रेलेवेंट बिजनेस हो तो आपने देख लेना, हमारे केस में नहीं है सो हम इसे नन ऑफ द अबव पे क्लिक करके सेव एंड कंटिन्यू करना। सर्विसेज से हमारा इससे भी रिलेटेड बिजनेस नहीं है सो हमने नन ऑफ द अबव पे क्लिक करा और सेव एंड कंटिन्यू कर दिया। फ्यूल से रिलेटेड भी नहीं है, So none of the above पे हमने क्लिक करा और सेव एंड कंटिन्यू कर दिया। मोस्टली आपके नन ऑफ द अबव हो रहे होंगे क्योंकि आपसे रेलेवेंट ये बिजनेसेस नहीं है। सो स्क्रैप मटेरियल ये भी नहीं है, आपने सेव एंड कंटिन्यू कर दिया। कॉइन ऑपरेटेड मशीन इस तरह का कोई भी बिजनेस नहीं है आपका। सो आपने नन ऑफ द अबव पे क्लिक करके सेव एंड कंटिन्यू कर देना है। इसके बाद ये पूछ लेता है वेंडिंग मशीन, यहाँ भी आपका नहीं है, सो सेव एंड कंटिन्यू कर देना है आपने। आपने रीड आउट कर लेना है एक बार। परचेजेस में आप देख लें, ये आपसे कहता है purchase item to use in my business without paying Florida sales tax to the seller at the time of purchase. Obviously आप seller permit क्रिएट करने जा रहे हैं टैक्स एग्जेम्प्ट होने के लिए। सो, आपने फर्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है क्योंकि जब आप आ, कोई आइटम परचेज करें तो आपको टैक्स ना देना पड़े, एंड कंज्यूमर को टैक्स देना पड़े, इसलिए आप seller permit क्रिएट करते हैं, resaller certificate क्रिएट करते हैं। तो हमने फर्स्ट ऑप्शन हमारे केस में फिट हो रहा था तो हमने सेलेक्ट कर लिया। Prepaid wireless E nine eleven fee इस तरह का कोई बिजनेस है, नो, और सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं। रेंटल कार सरचार्ज इस तरह का कोई बिजनेस है आपका, तो सारे केसेस में आपके पास नो आएगा। Do you sell at retail new, no. Do you operate car sharing service, no. Save and continue पे क्लिक कर दें। ग्रॉस रिसिप्ट टैक्स इस तरह का ड्राई क्लीनिंग वाला कोई बिजनेस है आपका, नो, सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे हम। टैक्स लाइबिलिटीज़ इस तरह का कोई है, so do you have और will you have employ in Florida, no. Lease worker for the employ, no. इस केस में भी हमारा ये हमारे तीनों नो नो पे क्लिक करके आपने सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कम्युनिकेशन सर्विसेज टैक्स इस तरह का कोई बिजनेस है, सो नहीं, हमारा इस तरह का कोई बिजनेस नहीं, तो हम नो पे क्लिक करेंगे, सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। Direct pay permit, are you applying to direct pay permit for communication service, no, save and continue पे क्लिक करेंगे। स्टैम्प टैक्स इस तरह का कोई बिजनेस है, डॉक्यूमेंट्री, तो हमारा इस तरह का भी कोई बिजनेस नहीं है, तो हम नो पे क्लिक करके। Gross receipts and electrical power and gas इस तरह का भी हमारा कोई बिजनेस नहीं है। डू यू इम्पोर्ट नेचुरल, तो हमने नो नो पे क्लिक कर दिया। Service tax and Miami Dade County lake belt fee इस तरह का आपने पढ़ लेना है, इस तरह का भी हमारा कोई बिजनेस नहीं है, सो हमने सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है नो करके।
Do you wish to file return और पे टैक्स इलेक्ट्रॉनिकली, यस पे आप जब क्लिक करेंगे और तो आपको नीचे एनरोलमेंट डिटेल्स आ जाती हैं। Select enrolment method, enroll for both filing return and paying tax electronically, enroll only to pay tax electronically and file return and pay tax electronically without enrolling. आप इसके साथ भी जा सकते हैं, अभी फॉर नाउ आपको इनरोल नहीं करेगा। अगर आप इसके साथ जाएंगे तो आप ऑनलाइन दोनों चीज़ें पे टैक्स कर सकते हैं इलेक्ट्रॉनिकली, ठीक है, फाइलिंग और पे कर सकते हैं टैक्स। तो हम इसके साथ जा रहे होंगे। और यहाँ पर एक और ऑप्शन हो जाए, सेलेक्ट पेमेंट टाइप कौन सी होगी हमारी, A C H debit e cheque आपने सेलेक्ट कर लेना, आपकी पेमेंट इससे हो रही होगी। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपसे पूछ लेता है इनरोलमेंट पेमेंट कॉन्टैक्ट, यहाँ पर आपने नंबर दे देना है, यहाँ पर आपने नेम दे देना है, टेलीफोन नंबर यहाँ पे आप अपना भी दे सकते हैं, ठीक है, आप किसी मेंबर का भी दे सकते हैं। सो हम वही ऐड यूज़ कर रहे हैं जो हमने पहले यूज़ करा था। यहाँ पे हमारा टेलीफोन नंबर आ जाएगा, मोबाइल नंबर आ जाएगा यूएसए का, ठीक है, और फैक्स नंबर ऑप्शनल है, ईमेल एड्रेस आ जाएगी हमारे पास। और यहाँ पर आपके पास contact relationship to the company, company का क्या रिलेशन है उस बंदे से, हम कह सकते हैं एम्प्लॉय है, ठीक है, एम्प्लॉय पे हम सेलेक्ट कर लेंगे। एग्जिस्टिंग एड्रेस कौन सा है, जो हम एड्रेस यूज़ करते हुए आ रहे हैं, हम कहते हैं वही एड्रेस है। सो अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो चेंज भी हो सकता है, इसमें कोई ऐसा इशू नहीं है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आप। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके पास इनरोलमेंट फाइलिंग कॉन्टैक्ट आ जाता है। फिर अगेन आपने आ, किसी कॉन्टैक्ट की डिटेल्स यहाँ पे देनी है, फाइलिंग जो कर रहा है, ठीक है। हमारे सिनेरियो में सेम फिर सेम है, हम सेम रखते हैं, हम चेंज नहीं कर रहे। अगर आप चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं। टेलीफोन नंबर हमारे पास आ जाता है, फैक्स नंबर ऑप्शनल है, ईमेल आ जाती है हमारे पास। और फिर हम कहते हैं कि रिलेशनशिप टाइप कंपनी एम्प्लॉय है, एड्रेस हम कहते हैं सेम है, और सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। फिर आपके पास एक अकाउंट का होना यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आपको अकाउंट्स की डिटेल ऐड करनी पड़ती है, ठीक है। अकाउंट टाइप दे देंगे, बैंक की डिटेल दे देंगे, ठीक है। आ, हमने राउटिंग नंबर अपना कॉपी करना है, यहाँ पे अपना राउटिंग नंबर दे देंगे, यहाँ पे बैंक की डिटेल, बैंक नंबर दे देंगे। जहाँ जैसे हमने जैसे हमने दिया, यहाँ से इसने बैंक का जो नाम है वो उठा लिया वाइस का। यहाँ ये वाइस बैंक अकाउंट का नेम है, ठीक है। यहाँ पे हमने बैंक अकाउंट नंबर दे दिया और री कंफर्म कर दिया। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपसे यहाँ पे सिग्नेचर पूछ लेगा। सिग्नेचर आप यहाँ पर अपने कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो LLC create कर रहा है उसके सिग्नेचर आ जाएंगे, उसका नाम आ जाएगा और यहाँ पे टाइटल लिख सकते हैं आप, सीईओ दे दें, मेंबर दे दें, जो भी आप देना चाहें, ठीक है। या ऐड कर देंगे, सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। सेकंड ऑप्शन वाले, उसके बाद ऑथराइज फॉर ईमेल कम्युनिकेशन, आपने ये रीड आउट कर लेना और इस पर चेक कर लेना, मार्क करेंगे। तो आपको नीचे ये बोलता है कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन। अगेन वही इन्फॉर्मेशन आपने जो ऊपर दी हुई है वो सारी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ दे रहे होंगे, जो भी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन में आपके पास आपने ऊपर दी थी। सो हमने अगेन वही दे दी, हमारे पास यहाँ पे नंबर आ जाएगा। यहाँ पे हमने नंबर ऐड कर लिया और यहाँ पर अपनी ईमेल एड्रेस दे दिया आपने। ईमेल एड्रेस देने के बाद आपको आपने ईमेल एड्रेस दे देना है। ईमेल एड्रेस देने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपसे अवेलेबल अथॉरिटीज़ में आपके पास, ठीक है, जो आपने ऊपर ऐड करा है, यहाँ पर आपको पहले लास्ट नेम आ जाता है, फिर फर्स्ट नेम आ जाता है, जैदी और मेहरूज यहाँ पे नाम आ गया, ठीक है, जो हमने ऐड किया था। और यहाँ पे पर्सन की डिटेल है और यहाँ पर आपने चेक कर लेना है और इसको पहले रीड आउट कर लेना है सारी चीज़ों को। आपने सिग्नेचर आपने यहाँ पर जो आपने ऊपर करा था वही आप ऐड कर सकते हैं, ठीक है। ये इस तरह से आप सारी अपने सिग्नेचर्स को ऐड कर देंगे नीचे और इसको एक बार रीड आउट कर लेना है आपने, ठीक है, टैक्स से सारे मामलात को। और एंड पे आपने सबमिट एप्लीकेशन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे तो आपके पास इस तरह का पेज आ जाएगा कि आपकी एप्लीकेशन नंबर आ जाएगी, ठीक है, और आपका जो आपने डिटेल्स पुट करी हैं वो सारी आ जाएंगी। एड्रेस आ गया, फिजिकल एड्रेस, मेलिंग एड्रेस आ गया। सो इस तरह से हम अपना seller permit क्रिएट कर रहे होते हैं। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट्स में आप पूछ सकते हैं। Thank you for watching this video. अल्लाह हाफिज़।